पानी तो पिलाओ। नमस्कार, BICE E-LEARNING प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं घेवर सिंह आपके सामने कुछ पजल्स पहेलियाँ लेके आया हूँ। तो देखिए, एक बंदर एक खंभे पर चढ़ता है, वह पहले मिनट में 12 मीटर चढ़ता है और अगले ही मिनट में, जस्ट अगले मिनट में 5 मीटर नीचे फिसल जाता है। तो इस प्रकार उसको तिरसठ मीटर खंभे की चोटी तक पहुँचने में कितना समय लगेगा? जब भी इस प्रकार के प्रश्न आए तो आपको किस प्रकार हल करने हैं, देखिए यहाँ पर इस बोर्ड पर देखिए आपको किस प्रकार से हल करना है। जब भी इस प्रकार के प्रश्न आपको पूछे जाए तो ध्यान से देखिए, पहले मिनट में, पहले मिनट में आपको दिया गया है 12 मीटर चढ़ता है और दूसरे मिनट में 5 मीटर फिसल जाता है। इसका मतलब दो मिनट में, दो मिनट में कुल मिलाकर वो कितना चढ़ा, पांच, बारह मीटर चढ़ा और 5 मीटर फिसल गया, कुल मिलाकर 7 मीटर चढ़ा, कुल मिलाकर 7 मीटर वो चढ़ता है। तो इसके लिए आपको कैलकुलेशन जब शुरुआत में करोगे तो आप तिरसठ मीटर के लिए नहीं करोगे, आपको करना है इस तिरसठ में से पहले मिनट में कितना चढ़ता है 12, ये घटा दीजिए, पीछे कितना बचा इक्यावन, इक्यावन में से आपको काउंटिंग करनी है। सबसे पहले जो आपको हिसाब किताब करना है वो इक्यावन में से करना है। तो देखिए 7 मीटर चढ़ता है 2 मिनट में, अगर ऐसा वो 7 बार करता है तो 49 मीटर, इससे कम नहीं रखना, इससे ज्यादा लाना है अपन को। तो 8 बार ऐसा करता है, कितनी बार, 8 बार ऐसा करता है तो 56 मीटर चढ़ जाएगा। कितना चढ़ेगा, 56 मीटर। और जब ऐसा 8 बार करेगा तो उसको टाइम कितना लगेगा, 16 मिनट में वह 56 मीटर चढ़ लेगा। अब देखिए जैसे ही 17वां मिनट आया तो कुल 63 मीटर है, 56 मीटर वह चढ़ चुका है, तो पीछे कितने बचे, 7 मीटर डिस्टेंस बची। दूरी कितनी बची, ऊंचाई 7 मीटर। जबकि एक मिनट में वो कितना चढ़ता है, एक मिनट में वह 12 मीटर चढ़ता है। अब सात बटे बारह मिनट आ गया, क्या आ गया, मिनट। जबकि इस मिनट को अपन को किसमें चेंज करना है, इस मिनट को अपन को सेकंड में चेंज करना है। तो क्या, क्या करेंगे, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, 60 का गुणा कर दीजिए और 12 का भाग गया 5 बार 7 बजे 35 सेकंड।
कितना टाइम लगा? 16 मिनट और इसमें 35 सेकंड जोड़ दीजिए तो 16 मिनट 35 सेकंड आपका सही उत्तर हो जाएगा। 16 मिनट 35 सेकंड कौन से ऑप्शन में है? ये तीसरा विकल्प आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो इस प्रकार ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने और इस प्रश्न को आप हल करिए और जल्दी से मुझे कमेंट करके इसका उत्तर बताइए। एक 80 मीटर ऊंचे खंबे पर, खंबे की ऊंचाई कितनी? 80 मीटर। एक बंदर एक मिनट में पांच मीटर चढ़ता है, दूसरे मिनट में दो मीटर नीचे फिसल जाता है। खंबे के सिरे पर पहुंचने में बंदर को कितना समय लगेगा? तो देखिए आपको हिसाब किताब किसमें से करना है, 80 माइनस पहले मिनट में कितना चढ़ता है 5 मीटर। इसका मतलब आपको 75 में से हिसाब किताब करना है। पहले मिनट में 5 मीटर चढ़ा और दूसरे मिनट में 2 मीटर फिसला, कुल मिलाकर 2 मिनट के अंदर वह कितना चढ़ता है, 3 मीटर चढ़ता है। 5 माइनस दो, 3 मीटर वह चढ़ता है। तो ऐसा वो 25 बार करेगा, 25 बार करेगा तो 75 मीटर पहुंच जाएगा। और 25 बार करने में उसको समय कितना लगेगा, 50 मिनट लगेगा। कितना लगेगा, 50 मिनट लगेगा। अब जैसे ही अगला मिनट आएगा उसको 5 मीटर चढ़ता है वो, तो 5 मीटर जैसे ही चढ़ेगा, 75 और 5 कितने, 75 और 5, 80 मीटर उसको चढ़ना था, 80 मीटर वो चढ़ गया। और अगले ही मिनट में यानी 51 मिनट में तीसरा ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। अब आप कहोगे कि सर एक बार तो वो 80 चढ़ गया लेकिन अगले मिनट में फिसल जाता, उसके बाद भले ही वो नीचे गिर जाए, अपन को क्या करना, अपन को ऊपरी सिरे तक पहुंचाना है। ऊपरी सिरे तक पहुंच गया, आपका उत्तर निकल जाएगा 51 मिनट। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर और ये रहा आपका अगला प्रश्न। एक बंदर 45 मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ने का प्रयास करता है। पहले मिनट में वह 12 मीटर चढ़ जाता है, लेकिन दूसरे मिनट में पहले मिनट में 15 मीटर चढ़ जाता है, जबकि दूसरे मिनट में 12 मीटर नीचे फिसल जाता है। इस दर से वह कितनी देर में खंभे के शीर्ष तक पहुंच जाएगा? तो देखिए आपको हिसाब किताब किसमें से करना है, 45 मीटर तो ऊंचाई है, उसमें से पहले मिनट में 15 मीटर चढ़ता वो घटा दीजिए, इसका मतलब आपको 30 मीटर का हिसाब किताब करना है। और प्रत्येक 2 मिनट में वो कितना चढ़ेगा, पहले मिनट में 15 मीटर ऊपर चढ़ता है और दूसरे मिनट में 12 मीटर नीचे फिसल जाता है, कुल मिलाकर 3 मीटर वो चढ़ता है। और 30 मीटर चढ़ना है, कितनी बार ऐसा करना पड़ेगा, 10 बार ऐसा करना पड़ेगा। और 10 बार ऐसा करेगा तो वह 30 मीटर चढ़ जाएगा। और उसको टाइम कितना लगेगा 10 बार ऐसा करने में, 20 मिनट लगेंगे। 20 मिनट में वह 30 मीटर चढ़ लेगा। और जैसे ही अगला मिनट आया, ये एक मिनट, जैसे ही अगला मिनट, तो इस मिनट में 15 मीटर और चढ़ लेता है।
तो कितना हो गया? 45 मीटर। और खंबा कितना था? 45 मीटर अपन को चढ़ना था। इसका मतलब आपका समय कितना हो गया? 21 मिनट। 21 मिनट दूसरा विकल्प आपके बिल्कुल सही उत्तर। तो इस प्रकार के प्रश्न पहेलियां सॉल्व करने के लिए हमारे से लगातार लाइव जुड़े रहिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट के अंदर कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको वीडियो बहुत अच्छे लगे। आज के लिए केवल इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के नए प्रकार के प्रश्नों के साथ। जय हिंद, जय भारत।